हेलो दोस्तों, आपका study with Hemant YouTube channel में बहुत बहुत स्वागत है। देखिए, ये जो डेली 11 बजे रात को क्लास चलेगी, ये प्रीमायर क्लास होगी, आधे घंटे की क्लास होगी और इसमें GK GS के ऐसे प्रश्न जो पिछले किसी भी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, किसी भी, चाहे वो आपका ssc हो, रेलवे का एग्जाम हो या कोई भी एग्जाम हुआ है जो GK GS के प्रश्न पूछे गए हैं, उनका जो किरण की बुक आती है उस बुक के सारे क्वेश्चन जो है मैं थोड़ा जल्दी जल्दी कराऊंगा। मतलब अब पहले से वीडियो अपलोड हो चुका है, लेकिन इस बार क्या किया हूँ, चार पांच वीडियो को एक साथ मर्ज करके जो क्लास है वो काफ़ी लंबी बना दी गई, जिससे आपका क्वेश्चन जो है थोड़ा जल्दी जल्दी कवर हो। तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा पूरा, और प्लीज़ मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक ज़रूर करना और बेल आइकन को क्लिक करके सब्सक्राइब चैनल को ज़रूर कर लीजिएगा ऐसी कई वीडियो देखने के लिए। इसके अलावा मैं Unacademy पे भी पढ़ाता हूँ, तो आप मुझे डेली सुबह नौ बजे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा हूँ, या सिंपल आप हेमंत कुमार मिश्रा सर्च करोगे तो आपको जो है मेरी क्लासेस वहाँ पे मिल जाएंगी। डेली सुबह नौ बजे ssc gd के लिए, ठीक है, जो अभी आपका एग्जाम होना है उसका टेस्ट होता है। तो अगर आपसे कोड पूछे तो STUDY19 कोड आपको अप्लाई करना है, वो कोड अप्लाई करके आप मुझे Unacademy पे फॉलो कर सकते हैं। और बिल्कुल ये कोड जब आप अप्लाई करोगे ना, ये बिल्कुल फ्री है, ठीक है, कोई पैसा नहीं लगना है। आप मेरी सभी क्लास बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे मैं सभी स्पेशल क्लास ही लेता हूँ जिससे आपको कोई पेमेंट ना करना पड़े। तो चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं। Thank you everyone.
पदार्थ का परमाणु सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? दोस्तों जो पदार्थ का हमारा परमाणु सिद्धांत है वो प्रतिपादित किया गया था डाल्टन के द्वारा। जी हाँ दोस्तों, इनके अनुसार पदार्थ जो है अत्यंत छोटे-छोटे अविभाज्य कणों से मिलकर के बना होता है और वही क्या कहलाता है, परमाणु। और इसके अगर प्रतिपादित करने की बात की जाए तो जो पदार्थ का परमाणु सिद्धांत है उसे डाल्टन ने प्रतिपादित किया था। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन से दो आधारभूत बल दो न्यूट्रॉनों के बीच आकर्षक बल उपलब्ध करा सकते हैं? तो दोस्तों ये होता है हमारा गुरुत्वीय और नाभिकीय बल, यानी दो न्यूट्रॉनों के बीच जो आकर्षण बल होता है वो गुरुत्वीय बल और नाभिकीय बल होता है। तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी। नेक्स्ट, जब दो परमाणुओं के बीच आबंध बनता है तो प्रणाली की ऊर्जा में क्या परिवर्तन होता है? दोस्तों अगर कभी भी दो परमाणुओं के बीच अगर आबंध बनता है तो प्रणाली यानी फिर जो समुदाय है उसकी ऊर्जा घटती है। तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी। नेक्स्ट, कैथोड किरणें क्या होती हैं? दोस्तों जो कैथोड किरणें हमारी वो इलेक्ट्रॉन की स्ट्रीम होती है, यानी कि इलेक्ट्रॉन की धाराएं होती हैं। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी, इलेक्ट्रॉन की स्ट्रीम। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा तत्व सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मक होता है? दोस्तों सर्वाधिक जो विद्युत ऋणात्मक तत्व है, एलिमेंट है, वो हमारा हो जाएगा फ्लोरीन। और अगर पूछे सर्वाधिक वैद्युत धनात्मक, यानी कि इलेक्ट्रॉनिक जो है कि पूछे कि इलेक्ट्रॉनिक पॉजिटिव कौन होगा, तो वो हो जाएगा हमारा फ्रांसियम। फ्रांसियम क्या होगा? पॉजिटिव होगा। और अगर निगेटिव की बात करें तो वो हो जाएगा हमारा फ्लोरीन। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी तत्व के रासायनिक गुण निम्न में से कौन तय करता है? दोस्तों किसी भी तत्व का जो रासायनिक गुण है वो तय किया जाता है इलेक्ट्रॉनों की संख्या से, यानी नाभिक के बाहर जो विचरण करने वाले इलेक्ट्रॉन होते हैं इनकी संख्या द्वारा ही तय किया जाता है उसका क्या रासायनिक गुण। तो राइट आंसर हो जाएगा इलेक्ट्रॉनों की संख्या से। नेक्स्ट क्वेश्चन, द्रव्यमान संख्या किसका योग होता है? दोस्तों जो द्रव्यमान संख्या वो योग होता है प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का। दोस्तों एक ही प्रकार के परमाणुओं से जितने भी बने शुद्ध पदार्थ को हम एलिमेंट कहते हैं। तो ये तो हो गया एलिमेंट हमारा क्या कहलाता है। बाकी परमाणु के नाभिक में जो पाए जाने वाले कण होते हैं प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, और इन्हीं के योग को ही हम द्रव्यमान संख्या कहते हैं। तो द्रव्यमान संख्या किसका योग है? तो राइट आंसर हो जाएगा प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रोटॉन की समान संख्या किंतु न्यूट्रॉनों की भिन्न भिन्न संख्या वाले परमाणुओं को क्या कहा जाता है? दोस्तों अगर प्रोटॉनों की संख्या समान हो लेकिन न्यूट्रॉन की संख्या अगर भिन्न भिन्न हो तो वो कहलाते हैं समस्थानिक। यानी एक ही तत्व के परमाणु जिनकी परमाणु संख्या समान हो किंतु द्रव्यमान संख्या भिन्न भिन्न हो तो वो समस्थानिक कहलाते हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन, किसी परमाणु का रासायनिक व्यवहार निर्भर करता है किस पे? दोस्तों किसी भी परमाणु का जो रासायनिक व्यवहार है वो न्यूक्लियस में प्रोटॉनों की संख्या पर डिपेंड करता है। यानी कि उस तत्व के परमाणु क्रमांक यानी नाभिक में जितने भी प्रोटॉन होंगे उनकी संख्या पर निर्भर करेगा उसका रासायनिक व्यवहार। तो राइट आंसर हो जाएगा न्यूक्लियस में प्रोटॉनों की संख्या पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाइड्रोजन परमाणु का नाभिक डैश कहलाता है। दोस्तों हाइड्रोजन परमाणु का जो नाभिक है वो प्रोटॉन कहलाता है। जी हाँ दोस्तों, हाइड्रोजन परमाणु के नाभिक में केवल एक प्रोटॉन तथा कक्षा में केवल एक इलेक्ट्रॉन होता है। और दोस्तों हाइड्रोजन द्वारा इस इलेक्ट्रॉन का जो त्याग करने पर ही नाभिक रह जाता है जो कि एक प्रोटॉन से बना होता है। तो हाइड्रोजन परमाणु का नाभिक क्या कहलाएगा? तो राइट आंसर हो जाएगा प्रोटॉन। नेक्स्ट क्वेश्चन, परमाणु का संगठन करने वाले तीन मौलिक कण कौन-कौन से हैं? तो दोस्तों वो हमारा हो जाएगा प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन। जी हाँ दोस्तों, परमाणु का संगठन करने के लिए तीन मौलिक कण इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन है। दोस्तों अगर इनकी खोज की बात की जाए, इलेक्ट्रॉन की खोज जे जे टॉमसन के द्वारा किया गया था। अगर प्रोटॉन की खोज की बात करें तो प्रोटॉन का खोज किया गया था रदरफोर्ड के द्वारा, और न्यूट्रॉन की अगर खोज की बात की जाए तो वो की गई थी चैडविक के द्वारा। तो परमाणु का संगठन करने वाले तीन मौलिक कण कौन कौन से हैं? तो वो हो जाएगा प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन तथा न्यूट्रॉन। नेक्स्ट क्वेश्चन, अमोनिया का एक गुण कौन सा है? दोस्तों अमोनिया जो इसके जलीय विलयन में लाल लिटमस जो होता है वो नीला हो जाता है, ये अमोनिया का एक खास गुण है। दोस्तों अमोनिया एक रंगहीन गैस होती है, काफ़ी जो है कि कह सकते हैं तीक्ष्ण गंध यानी फिर बहुत ज़्यादा जो है कि गंदा स्मेल देने वाली जो है कि गैस होती है। और इसका कलर क्या होता है, तो कलर अगर पूछे तो वो हो जाएगा रंगहीन। तो राइट आंसर क्या होगा कि अमोनिया इसके जलीय विलयन में लाल लिटमस जो है वो नीला हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पुरानी किताबों का कागज भूरा किस कारण से होता है? दोस्तों पुरानी किताबों का जो कागज़ है, आप देखेंगे होंगे जब भी अपनी किताबें पुरानी हो जाती हैं, फिर कॉपी जो है हमारे यहाँ अगर वो पुराने हो जाते हैं तो उनका रंग जो है कि सफ़ेद से क्या हो जाता है, भूरा हो जाता है। तो दोस्तों ये होता है सेलुलोज के ऑक्सीकरण के कारण। सेलुलोज के ऑक्सीकरण के कारण ही पुरानी किताबों या कॉपी का जो हमारा रंग होता है वो भूरा पड़ जाता है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट, ड्यूटेरियम की द्रव्यमान संख्या कितनी होती है? तो ये सीधा सा क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर होगा दो। जी हाँ दोस्तों, ड्यूटेरियम हाइड्रोजन का एक समस्थानिक है, आइसोटोप, जिसकी द्रव्यमान संख्या दो होती है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट, हीलियम परमाणु जब इलेक्ट्रॉन खोता है तब वो क्या बनता है या फिर क्या बनाता है? तो दोस्तों हीलियम परमाणु जब इलेक्ट्रॉन खोता है तो वो धनात्मक हीलियम आयन जो है कि बन जाता है। तो राइट आंसर क्या होगा, धनात्मक हीलियम आयन। नेक्स्ट, दो या दो से अधिक तत्वों के एक निश्चित अनुपात में संयोग करने से जो बना पदार्थ होता है वो क्या कहलाता है या फिर क्या कहलाएगा? तो दोस्तों दो या दो से अधिक तत्वों के निश्चित अनुपात में संयोग करने से जो ना बना पदार्थ होता है वो यौगिक कहलाता है। तो राइट आंसर क्या होगा, यौगिक। अगर इसके हम एग्जाम्पल की बात करें, जैसे पानी हो गया, जल एच टू ओ, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से जो है कि मिलकर के बना हुआ है, गंधक और अम्ल आदि सभी क्या है, ये यौगिक के उदाहरण हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, यौगिक, ऑप्शन बी। नेक्स्ट, आवर्ती नियम निम्नलिखित में से किसने दिया था? दोस्तों जो आवर्ती नियम वो दिया गया था डेमेट्री मेंडलीफ के द्वारा। जी हाँ दोस्तों, डेमेट्री मेंडलीफ और लोथर मेयर, इन दोनों के द्वारा आवर्ती नियम विकसित किया गया। और दोस्तों मेंडलीफ ने ही तत्वों को पहले आवर्त सारणी बनाई थी सबसे पहले, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? डेमेट्री मेंडलीफ। नेक्स्ट क्वेश्चन, धातुओं का गुण जिसके कारण उन्हें पीट कर सीट में परिवर्तित किया जा सकता है क्या कहलाता है? दोस्तों धातुओं का गुण जिसके कारण उन्हें पीट कर सीट में परिवर्तित किया जा सकता है वो कहलाता है आघात वर्धनीयता। जी हाँ दोस्तों, धातुओं को तनाव द्वारा तार में तथा दबाव द्वारा चादर यानी कि सीट में बदला जा सकता है और धातुओं को चादर के रूप में बदलने का गुण ही आघात वर्धनीयता कहलाती है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option B. नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसमें सिल्वर नहीं होता है? तो दोस्तों सिल्वर नहीं होता है किसमें? जर्मन सिल्वर में। दोस्तों अगर जर्मन सिल्वर के हम कॉम्बिनेशन की बात करें तो इसमें तांबा पाया जाता है जो कि होता है आपका सिक्सटी परसेंट, फिर जस्ता ट्वेंटी परसेंट और निकेल ट्वेंटी परसेंट, यानी कि तांबा, जस्ता और निकेल के मिश्र धातु क्या है? जर्मन सिल्वर है। तो किसमें सिल्वर नहीं होता तो वो हो जाएगा हमारा जर्मन सिल्वर। दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। और अगर अभी तक आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं या फिर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आने वाले नए नए वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।